तो फ्लैश का ट्रेलर आने वाला है, इस बात का पता तो दो दिन पहले से ही हो चुका था, मगर इसी बीच गार्डियन ऑफ द गैलेक्सी का भी ट्रेलर ड्रॉप हो गया। अब हालांकि इसके बारे में भी काफी कुछ शेयर करने को है, काफी कुछ बात करने को है, मगर द फ्लैश के ट्रेलर ने तो एक्साइटमेंट की कोई लिमिट ही नहीं रखी। भाई marvel के मल्टीवर्स के बाद अब फाइनली हमें dc का भी मल्टीवर्स देखने मिलेगा और इस ट्रेलर में जितने superheroes दिखाए गए उससे तो यही लगता है कि dc का मल्टीवर्स भी अब मैडनेस क्रिएट करेगा। और इन्हीं सारी चीजों का ब्रेकडाउन और रिव्यू आज हम इस वीडियो में करेंगे दोस्तों। सो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। मैं हूं आपका होस्ट प्रणय और आप देख रहे हैं Super Pop Culture. अब सिंस बहुत से लोगों को ये पता है कि ये फिल्म DCEU को काइंड ऑफ सेटअप करने जा रही है, तो dc के लिए इसे पिक्सल परफेक्ट बनाना बहुत ही जरूरी था। आपको याद होगा जब इनिशियली इसके फिल्म की बात चल रही थी तब हर महीने नए नए डायरेक्टर और राइटर्स का नाम सामने आता था, बट फाइनली एंडी मस्केटी को एज ए डायरेक्टर और क्रिस्टीना हडसन को एज ए राइटर फाइनल किया गया और इसके कोर कॉन्सेप्ट के लिए फ्लैश पॉइंट को पिक किया गया, क्योंकि उसमें भी बैरी टाइमलाइन को डिसरप्ट करता है अपनी मॉम को वापस देखने के लिए। साथ ही इसमें जेम्स गन का भी विजन को ऐड किया गया है। एक्चुअली माइकल कीटन को वापस लाना जेम्स गन का ही आइडिया था और उनके ही हिसाब से अगर क्रिस्टोफर रीव आज जिंदा होते तो वो भी इस फिल्म में नजर आते instead of Supergirl. Although Supergirl Kara भी लोगों को ट्रेलर में बहुत पसंद आ रही है, मगर पुराने सुपरमैन की कुछ बात ही अलग होती, फुल रेट्रो फीलिंग। तो ये सारी चीजें बता रही कि dc इनके लिए कितना सीरियस है और ट्रेलर श्योरली उन सारे सीरियसनेस को बहुत ही एक्साइटिंग तरीके से पेश भी करती है। अब अगर इस ट्रेलर का थोड़ा ब्रेकडाउन करते हुए आगे बढ़े तो सबसे पहले हमें द फ्लैश अपने घर के सामने नजर आता है, जिसे देखकर समझ में आ रहा है कि वो कितना इमोशनल हो चुका है। अब यहाँ उसके मॉम का जो सवाल है और ये ही इस फिल्म का बेस भी है। फिर अगले ही सीन में हमें माइकल कीटन वाला बैटमैन का मास्क और कॉस्ट्यूम नजर आता है और कॉस्ट्यूम के आसपास का ब्लड बता रहा है कि बैटमैन कोई तगड़ी फाइट करके आ रहा है। माइकल कीटन वाले बैटमैन के साथ साथ हमें इसके तुरंत बाद ही बेन एफ्लेक्स वाले बैटमैन की भी थोड़ी सी झलक देखने मिल जाती है, जो अपने हाईटेक बैट मोबाइल में नजर आता है और जो एक मिलिट्री ट्रक का पीछा कर रहा होता है। वैसे लास्ट ईयर इसका बिहाइंड द सीन वाला फुटेज काफी वायरल भी हुआ था। देन थोड़ी देर बाद हमें सुपर गर्ल की भी झलक देखने मिल जाती है, पर इन सब के बाद असली माल रिवील होता है जब द फ्लैश अपने ही वेरिएंट से मिलता है। बेन एफ्लेक्स नजर आता है जिसमें वो फ्लैश को समझाते रहता है कि इससे वो सब कुछ तबाह भी कर सकता है। जनरल जॉड अपीयर होता है जिसे देखकर फ्लैश को अपनी गलती का एहसास होता है और बोलता है उसने गलती से एक ऐसी दुनिया बना दी जहां कोई भी superheroes नहीं है। और फिर यहाँ से शुरू होता है गूज़बम्प मोमेंट्स, जब माइकल कीटन वाले बैटमैन का आवाज आता है, वही पुराना बैट मोबाइल और बैटविंग दिखाई देता है और इन सब के बाद खुद बैटमैन को भी रिवील कर दिया जाता है। और इस पूरे सीन को देखकर फैंस की हालत भी कुछ कुछ बैरी की तरह ही हो जाता है। ऑल्दो पहला वाला बैरी अपने इमोशन को कंट्रोल करना शायद बहुत ही अच्छे से जानता है, इसलिए वो इस सरप्राइज को देखकर भी बेहोश नहीं होता। वैसे ट्रेलर में इस सरप्राइज के साथ साथ कुछ कुछ अच्छे ईस्टर एग्स भी दिए गए हैं, लाइक यहाँ हम पैसिफिक रिम का पोस्टर भी देख सकते हैं, फिर उसके ही राइट में I am legend का भी पोस्टर नजर आता है।
फिर इसके बाद हमें सुपर गर्ल का भी एक्शन सीन्स देखने मिलता है, जो वाकई में काफी मजेदार फील हो रहा है। सो ओवरऑल ट्रेलर से तो यही लग रहा है कि ये फिल्म फैंस को थिएटर में सीटी बजाने का मौका कई बार देने वाला है। फ्लैश की एंट्री वो भी दो बार, माइकल कीटन वाला बैटमैन, बेन एफ्लेक वाला बैटमैन, सुपर गर्ल, जनरल जॉड, और हो सकता है अभी भी कुछ सरप्राइज छुपा हो जो हमें डेफिनेटली इसके फिल्म के आ जाने के बाद ही पता चलेगा। वैसे आपको ये ट्रेलर कैसे लगा हमें कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं। ऑल्दो मैंने ये क्वेश्चन पोल के थ्रू भी पूछा था और उसका रिजल्ट ये बता रहा है कि भाई हाइप इज रियल। सो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, मिलते हैं जल्द ही, तब तक के लिए tata bye bye and take care.